प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं लूनेश कुमार वर्मा, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपैरी, जिला रायपुर में व्याख्याता के रूप में पदस्थ हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं कक्षा सातवीं विषय हिंदी का। आइए हम कक्षा सातवीं पाठ आठ, जिसका शीर्षक है भिखारिन, इस पाठ का अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, भिखारिन यह पाठ गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर को रविंद्रनाथ ठाकुर के नाम से भी जाना जाता है और ये वे महान लेखक हैं जिन्होंने हमारे देश का राष्ट्रगान जनगण मन को लिखा है। तो उनके द्वारा यह पाठ लिखा गया है। यह पाठ एक कहानी पाठ है। प्रस्तुत कहानी एक पुत्र वत्सला दिव्यांग भिखारिन के विश्वास के छले जाने और संघर्ष की संवेदनशील रचना है। गुरुदेव रविंद्रनाथ ने मानव चरित्र के कई परतों को इस कहानी में संवेदनशीलता के साथ रखा है। प्यारे बच्चों, पुत्र वत्सला, इसका तात्पर्य होता है पुत्र से प्रेम करने वाली। ऐसे ही संवेदनशीलता, इसका तात्पर्य होता है किसी के सुख दुख को समान भाव से अनुभव करना, अर्थात किसी की पीड़ा है, किसी की दुख है, उसको उनके जैसा अनुभव करना, यह ही संवेदनशीलता कहलाती है। एक भिखारिन अपने जीवन के समस्त पूंजी द्वारा अपने पालित पुत्र को रोग मुक्त करने के लिए खर्च करना चाहती है, लेकिन समाज का धनवान और धर्म कर्म में प्रसिद्ध सेठ उसके भीख से संचित धन को लौटाने में छल करता है। देखिए, यहां पर शब्द आया है रोग मुक्त, यह एक सामासिक शब्द है। समास विग्रह करेंगे क्या? रोग मुक्त, रोग से मुक्त, ये तृतीया तत्पुरुष समास का भेद है। ऐसे ही संचित, संचित का तात्पर्य होता है इकट्ठा किया हुआ। संतान की पहचान कहानी को एक निर्णायक मोड़ देती है और पाठकों को मानव चरित्र को समझने और पहचानने का बोध भी देती है। बोध का तात्पर्य होता है ज्ञान। जैसे हम बोध शब्द से परिचित हैं, बोध से ही सिद्धार्थ जो है गौतम बुद्ध बने थे। एक सेठ भिखारिन के पांवों पर क्यों गिर पड़ता है? वह क्यों यह कहने को विवश है कि ममता की लाज रख लो, आखिर तुम भी तो उसकी मां हो।
ऐसा एक सेठ कहता है। आखिर उन्हें ऐसा कहने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? आखिर वो ऐसा कहने के लिए विवश क्यों होता है? विवश का तात्पर्य होता है मजबूर। कहानी की मार्मिकता को पाठक इन पंक्तियों में शिद्दत से महसूस कर सकते हैं कि उसके नेत्रों से अश्रु बह रहे थे, किंतु वह भिखारिन होते हुए भी सेठ से महान थी। इस समय सेठ याचक था और वह दाता थी। प्यारे बच्चों, अभी यह जो अंश हमने पढ़ा, इसमें आप कुछ कठिन शब्द देख रहे हैं। हम देखते हैं मार्मिकता, यह शब्द कैसे बना। देखिए, इसमें दो प्रत्ययों का योग हुआ है। मूल शब्द है मर्म, इसमें एक प्रत्यय लगा तो मर्म धन एक, ये बन गया मार्मिक, और इसमें फिर ता प्रत्यय लगा तो इस तरह से रूप बन गया मार्मिकता। अश्रु, अश्रु का मतलब होता है आंसू। याचक, याचक मतलब होता है मांगने वाला, और याचक का उल्टा होता है, विपरीत होता है दाता। अंधी प्रतिदिन मंदिर के दरवाजे पर जाकर खड़ी होती, दर्शन करने वाले बाहर निकलते तो अपना हाथ फैला देती और नम्रता से बोलती, बाबूजी अंधी पर दया हो जाए। तो ये उस अंधी का प्रतिदिन का नित्य कर्म था। वह जानती थी कि मंदिर में आने वाले सहृदय और दयालु हुआ करते हैं। उसका यह अनुमान असत्य न था। आने जाने वाले दो चार पैसे उनके हाथ पर रख ही देते थे। जैसा कि आप सब जानते हो, आप सब मंदिर जाते हो, मंदिर के विषय में जानते हैं। जितने धर्म धर्मालय होते हैं, ऐसे स्थलों पर जब हम जाते हैं तो देखते हैं वहाँ पर कुछ भीख मांगने लोग उस धर्मालय के सामने बैठे हुए देखते हैं, और जो कोई भी व्यक्ति उस धर्मालय में आता है वो निश्चित रूप से दयालु होता है, सहृदय होता है। सहृदय मतलब अच्छे मन वाला होता है। दयालु का तात्पर्य होता है दया करने वाले। तो ये जो धर्मालय में आते हैं, मंदिर देवालय आदि में जो लोग आते हैं, वे कैसे होते हैं? वे सहृदय और दयालु होते हैं। इस बात को वह भिखारिन भी जानती थी। इसलिए लोग जब मंदिर देवालय जैसे स्थानों से वापस लौटते थे, उस समय उनके आगे वे अपने हाथ फैला देती थी, तो आने जाने वाले लोग दो चार पैसे उनके हाथ पर रख ही देते थे।
प्यारे बच्चों देखिए, असत्य, असत्य का तात्पर्य होता है मिथ्या या झूठ, और असत्य का विपरीत होता है सत्य, या कहें कि सत्य का विलोम होता है असत्य। अंधी उनको दुआएं देती और उनकी सहृदयता को सराहती। किनकी सहृदयता को? जो लोग उनके हाथों में दो चार पैसे दे दिया करते थे, उनकी सहृदयता को सराहती, अर्थात उनकी सराहना करती, उनकी प्रशंसा करती, उन्हें आशीष देती। स्त्रियां भी उसके पल्ले में थोड़ा बहुत अनाज डाल जाया करती थी। न केवल पैसे दिया करते थे लोग, अपितु कुछ लोग जो है उन्हें अनाज भी दिया करते थे। सुबह से शाम तक वह इसी प्रकार हाथ फैलाए खड़ी रहती। उसके पश्चात मन ही मन भगवान को प्रणाम करती और अपनी लाठी के सहारे झोपड़ी की राह पकड़ती। अर्थात जब सुबह से शाम तक ये उनका नित्य क्रिया होता था, जैसे ही शाम होता वे भगवान को प्रणाम करती और अपनी झोपड़ी अर्थात अपने घर के लिए वह चल पड़ती। उसकी झोपड़ी नगर से बाहर थी। रास्ते में भी वह याचना करती जाती। रास्ते में, चूंकि मंदिर जो है नगर में था और उसका जो झोपड़ी है वो नगर से बाहर था, इसलिए जब वह मंदिर से अपनी झोपड़ी के लिए प्रतिदिन शाम को जाती तब नगर को पार करते हुए जाती, इसलिए रास्ते में जितने लोग भी मिलते उन सबसे वह याचना करती जाती। किंतु राहगीरों में अधिक संख्या श्वेत वस्त्र वालों की होती, जो पैसे देने की अपेक्षा झिड़कियां दिया करते हैं। तब भी अंधी निराश न होती और उसकी याचना बराबर जारी रहती। अर्थात कोई देता है तब भी वह मांगती थी, नहीं देता था तब भी मांगती थी। कोई उन्हें झिड़क देता था, ए रोज रोज मांगती रहती हो, इस तरह से कहते, फिर भी वो अपना जो कार्य है, अपना नित्य कर्म जो है उसको वो करती। वो चूंकि भिखारी थी इसलिए उनका काम था याचना करना, मांगना, तो वो अपने कार्य को वह नित्य करती थी। देखिए प्यारे बच्चों, यह एक शब्द आया है राहगीर। राहगीर का तात्पर्य होता है रास्ता चलने वाले। याचना, याचना का मतलब होता है मांगना। झोपड़ी तक पहुंचते पहुंचते उसे, उसे किसे? उस अंधी महिला को दो चार पैसे और मिल ही जाते। झोपड़ी के समीप पहुंचते ही एक दस वर्ष का लड़का उछलता कूदता आता। आप देखते हैं छोटे बच्चों को, वो जैसे ही अपने घर में उनके जो प्रिय होते हैं, उनके माता पिता या पालक होते हैं, वे जैसे ही आते हैं तो छोटे बच्चे जो है दौड़ कर आते हैं, उछलते कूदते हुए आते हैं। वैसे ही जब यह अंधी अपनी झोपड़ी के समीप पहुंचती तो उनकी झोपड़ी से एक दस वर्ष का लड़का उछलता कूदता आता और उससे लिपट जाता। अंधी टटोल कर उसके मस्तिष्क को चूम लेती। इस तरह से उस लड़के के प्रति अपने प्रेम को वह प्रदर्शित करती। बच्चा कौन है, किसका है, कहाँ से आया, इस बात से कोई परिचित नहीं था। पांच वर्ष हुए पास पड़ोस वालों ने उसे अकेला देखा था। परिचित, परिचित का तात्पर्य होता है जानकार। इन्हीं दिनों एक दिन संध्या समय लोगों ने उसकी गोद में एक बच्चा देखा। वह रो रहा था। कहाँ देखा? अंधी की गोद में एक बच्चा देखा और वह बच्चा कैसा था? वह रो रहा था। अब वो बच्चा क्यों रो रहा होगा? क्योंकि वो अपनों से बिछुड़ गया रहा होगा और उनके अपने कोई नहीं रहे। ऐसी स्थिति में स्वाभाविक रूप से यह बाल सुलभ चेष्टा होती है। तो वैसे ही वह बच्चा जो है किसी परिचित को न पाकर रो रहा था। तो ऐसे समय में वह अंधी उस बच्चे को अपनी गोद में उठा ली। अंधी उसका मुख चूम चूम कर उसे चुप करने का प्रयत्न कर रही थी। यह कोई असाधारण घटना न थी, अतः किसी ने भी न पूछा कि बच्चा किसका है। उसी दिन से वह बच्चा अंधी के पास था और प्रसन्न था। उसको वह अपने से अच्छा खिलाती और पहनाती। जैसा खाना उस अंधी को मिलता था उससे अच्छा खाना अपना बच्चा समझकर खिलाती थी वह। असाधारण, असाधारण का तात्पर्य होता है असामान्य। असाधारण का विलोम क्या होगा? असाधारण का विलोम होता है साधारण या सामान्य। अंधी ने अपनी झोपड़ी में एक हांडी गाड़ रखी थी, जो ऐसा आप चित्र में देख रहे हैं। दिन भर जो कुछ मांग लाती उसमें डाल देती और उसे किसी वस्तु से ढक देती ताकि दूसरे व्यक्तियों की दृष्टि उस पर न पड़े। प्रायः हम सबके घर में ऐसा होता है कि जो कोई भी कीमती वस्तु होता है उसको हम या तो ढक कर रखते हैं या छुपा कर रखते हैं। लेकिन वह अंधी अपनी झोपड़ी में कहाँ छुपाए, उसके पास छुपाने का कोई साधन नहीं था, इसलिए उस हांडी को वह जिस किसी भी वस्तु से ढक देती थी। प्यारे बच्चों, यहाँ एक शब्द आया है दृष्टि। दृष्टि का तात्पर्य होता है नजर। खाने के लिए अन्न काफी मिल जाता था, उससे काम चलाती। पहले बच्चे को पेट भरकर खिलाती, फिर स्वयं खाती। ये माताओं का वैसे भी स्वभाव है, माताएं अपने बच्चों को पहले भर पेट कर खिला लेती हैं, स्वयं भूखी रहती है लेकिन स्वयं पहले नहीं खाती हैं, बच्चों को पहले खिलाती हैं, उसके बाद वो भोजन करती हैं। तो ऐसे ही वो अंधी भी पहले बच्चे को पेट भरकर खिलाती, फिर स्वयं खाती। रात को बच्चे को अपने वक्ष से लगाकर वहीं पड़ी रहती। प्रातःकाल होते ही उसको खिला पिलाकर फिर मंदिर के द्वार पर जा खड़ी होती। देखिए, वक्ष, वक्ष का तात्पर्य होता है हृदय या छाती। काशी में, काशी के विषय में आप सब जानते हैं, आप चित्र में देख रहे हैं काशी नगर का चित्र। तो काशी में सेठ बनारसी दास बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति थे। बच्चा बच्चा उनकी कोठी से परिचित था। वे बहुत बड़े देवभक्त और धर्मात्मा थे। धर्म पर उनकी बड़ी श्रद्धा थी। दिन के 12 बजे तक वे स्नान ध्यान में संलग्न रहते थे। प्यारे बच्चों, जिसको हम काशी कहते हैं, काशी के अलग-अलग नाम भी प्रचलित हैं। काशी को किसी समय बनारस कहा जाता था और आज उसे वाराणसी के नाम से भी जाना जाता है। ये तीनों नाम प्रसिद्ध हैं, काशी, बनारस और वाराणसी। ये भारत का बहुत पुराना नगर है। भारत के प्राचीनतम नगरों में इस नगर की गिनती होती है। तो इस नगर में बनारसी दास नाम का एक सेठ था और देखिए उनकी जो कोठी थी, कोठी कहा जाता है महल को। देवभक्त, देवभक्त का तात्पर्य होता है देवता की भक्ति करने वाले। धर्मात्मा, धर्मात्मा का तात्पर्य होता है धर्म को मानने वाले। स्नान ध्यान अर्थात पूजा पाठ। उनकी कोठी पर हर समय भीड़ लगी रहती थी। कर्ज के इच्छुक तो आते ही थे, परंतु ऐसे व्यक्तियों का भी तांता बना रहता जो अपनी पूंजी सेठ के पास धरोहर के रूप में रखने आते थे।
आप देख रहे हैं चित्र में एक बड़ी सी कोठी ये दिखाई दे रही है। तो वो ऐसी कोठी उस सेठ बनारसी दास के पास भी। उस कोठी में बहुत से लोग कर्ज लेने के लिए आते थे। कर्ज के इच्छुक, इच्छुक का तात्पर्य होता है इच्छा करने वाले या चाहने वाले। और तांता, तांता का तात्पर्य होता है पंक्ति, जिसको हम लाइन भी कहते हैं। सैकड़ों भिखारी अपनी जमा पूंजी इन्हीं सेठ जी के पास जमा कर जाते थे। अंधी को भी यह बात ज्ञात थी, किंतु पता नहीं कि अब तक वह अपनी कमाई यहां अर्थात उस बनारसीदास सेठ के पास जमा कराने में क्यों हिचकिचाती रही। संभवतः वह जानती तो है कि सेठ के पास लोग अपनी पूंजी जमा करते हैं और समय आने पर उनसे प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन फिर भी उनके पास जो कुछ भी पूंजी जमा थी उसको उनके पास जमा करने में वो सदैव हिचकिचाते रहती थी, संकोच करती थी। प्यारे बच्चों, ज्ञात, ज्ञात का तात्पर्य होता है जानकारी और हिचकिचाहट, इसका तात्पर्य होता है संकोच या असमंजस। और इसी असमंजस में वो अंधी भिखारिन जो है पड़ी हुई थी, इस कारण से अपनी जमा पूंजी को अभी तक उस सेठ के पास वो जमा नहीं की थी। किंतु समय के साथ उसके पास काफी रुपये जमा हो गए थे। हांडी लगभग पूरी भर गई थी। उसको शंका थी कि कोई उसको चुरा न ले। देखिए, घर में जब हम कोई कीमती सामान रखते हैं और घर में जब कोई नहीं रहता है, तब निश्चित रूप से उस जो कीमती सामान है उसकी चिंता हमारे मन में समाई होती है कि कोई उसको चुरा कर ना ले जाए। तो ऐसी ही शंका उस अंधी भिखारिन के मन में भी समाई हुई थी कि कोई उसको चोरी ना कर ले। एक दिन संध्या समय अंधी ने वह हांडी उखाड़ी और अपने फटे हुए आंचल में छुपाकर सेठ जी की कोठी पर जा पहुंची। संध्या समय ही क्यों, दिन में क्यों नहीं, यह प्रश्न हो सकता है। क्या होगा उत्तर? यदि दिन में उस हांडी को ले जाती तब लोगों को लगता कि इस अंधी के पास इतनी सारी जमा पूंजी है, इसको भीख देना उचित नहीं है, ऐसा लोग समझ सकते थे। इसलिए जब शाम हो गया, अंधेरा घिर आया, ऐसे समय में भिखारिन जो है उस हांडी को लेकर सेठ के पास पहुंची। सेठ जी बही खाते के पृष्ठ उलट रहे थे। उन्होंने पूछा, क्या है बुढ़िया?
अंधी ने हांडी उनके आगे सरका दी और डरते डरते कहा, सेठ जी इसे अपने पास जमा कर लीजिए, मैं अंधी कहाँ रखती फिरूंगी इसे। तो ऐसा उस अंधी भिखारिन ने सेठ जी से कहा। सेठ जी ने अंधी की ओर देखकर कहा, इसमें क्या है? अंधी ने उत्तर दिया, भीख मांगकर अपने बच्चे के लिए दो चार पैसे इकट्ठे किए हैं, अपने पास रखते डरती हूं, कृपया आप इन्हें अपनी कोठी में रख लें। ऐसा उस अंधी ने सेठ जी से कहा। सेठ जी ने मुनीम की ओर संकेत करते हुए कहा, बही में जमा कर लो। फिर बुढ़िया से पूछा, तेरा नाम क्या है? अंधी ने अपना नाम बताया। मुनीम जी ने नगदी गिनकर उसके नाम से जमा कर ली। अंधी सेठ जी को आशीर्वाद देती हुई अपनी झोपड़ी में चली गई। आशीर्वाद का तात्पर्य होता है आशीष। दो वर्ष बहुत सुखपूर्वक बीते। इसके पश्चात एक दिन लड़के को ज्वर ने आ दबाया। अंधी ने दवा दारू की, वैद्य हकीमों से उपचार कराया, परंतु संपूर्ण प्रयत्न व्यर्थ सिद्ध हुए। उस लड़के का भी स्वास्थ्य खराब हो गया, उसे ज्वर आ गया। ज्वर मतलब होता है बुखार। और ऐसा होने पर जो लोग गांवों में रहते हैं वे अपने अनुसार या लोग जो है अपने अनुसार जैसे तैसे दवाई करने का प्रयत्न करते हैं, अपने अनुसार दवा दारू करते हैं। दवा दारू मतलब होता है दवाई। या कुछ लोग वैद्य हकीमों के पास जाकर भी उपचार कराने का प्रयास करते हैं। तो ऐसा ही उस अंधी भिखारी ने भी किया। उपचार, उपचार का तात्पर्य होता है इलाज या चिकित्सा। किंतु ऐसा करने से उस लड़के की दशा में सुधार नहीं आया। लड़के की दशा दिन प्रतिदिन बुरी होती गई। अंधी का हृदय टूट गया। साहस ने जवाब दे दिया। वह निराश हो गई, परंतु फिर ध्यान आया कि संभवतः डॉक्टर के इलाज से फायदा हो जाए। इस विचार के आते ही वह गिरती पड़ती सेठ जी की कोठी पर जा पहुंची। सेठ जी उपस्थित थे, कहाँ? अपनी कोठी में।
अंधी ने कहा, सेठ जी, मेरी जमा पूंजी में से दस पाँच रुपये मुझे मिल जाएं तो बड़ी कृपा हो। मेरा बच्चा मर रहा है, डॉक्टर को दिखाऊंगी। ऐसा उस अंधी ने सेठ जी से कहा। सेठ जी ने कठोर स्वर में कहा, कैसे जमा पूंजी, कैसे रुपये? मेरे पास किसी के रुपये जमा नहीं है। अंधी ने रोते हुए उत्तर दिया, दो वर्ष हुए मैं आपके पास धरोहर के रूप में रख कर गई थी, दे दीजिए, बड़ी कृपा होगी। सेठ ने मुनीम की ओर रहस्यमय दृष्टि से देखते हुए कहा, मुनीम जी जरा देखना तो इनके नाम की कोई पूंजी जमा है क्या? तेरा नाम क्या है री? रहस्यमयी एक शब्द आया है, इसका तात्पर्य क्या होता है? रहस्यमयी का तात्पर्य होता है रहस्य से युक्त। अंधी की जान में जान आई, आशा बंधी। पहला उत्तर सुनकर उसने सोचा कि यह सेठ बेईमान है। जब उन्होंने कहा क्या कि सेठ ने कहा कि मेरे पास किसी की कोई जमा पूंजी नहीं है, ये कहा, तब अंधी ने सोचा कि यह सेठ बेईमान है। किंतु जब उन्होंने मुनीम से कहा कि देखो तो इनके पास कोई जमा पूंजी है क्या इनके नाम से, यह जब उन्होंने सेठ ने कहा तब अंधी जो है सोचती है, किंतु अब वह सोचने लगी कि संभवतः इसे ध्यान न रहा होगा। ऐसा धर्मात्मा व्यक्ति भला कहीं झूठ बोल सकता है? क्योंकि जो धर्म का पालन करते हैं ऐसे लोग झूठ नहीं बोल सकते हैं, इस बात को वह बुढ़िया जानती थी। अब सेठ के द्वारा उनका नाम पूछे जाने पर उसने अपना नाम बता दिया। मुनीम ने सेठ जी का संकेत समझ लिया था। बही के पृष्ठ उलट पुलट कर देखा, फिर कहा, नहीं तो इस नाम पर एक पाई भी जमा नहीं है। देखिए, ये कहानी जिस समय लिखी गई उस समय ये पाई, पैसे और रुपये, ये सभी मुद्राओं के अलग-अलग रूप हैं जो उस समय प्रचलित थे। तो वैसे ही पाई का उल्लेख किया गया है। अंधी इन, इन बातों को सुनकर वहीं जमी बैठी रही। उसने रो रो कर कहा, सेठ जी परमात्मा के नाम पर, धर्म के नाम पर कुछ दे दीजिए, मेरा बच्चा जी जाएगा, मैं जीवन भर आपके गुण गाऊंगी। अंधी ने इस तरह रो रो कर अपनी बातें कही।
जब मुनीम ने कहा कि इनके नाम पर कोई जमा पूंजी नहीं है तो उन्हें जाने के लिए कहा, लेकिन अंधी वहीं जमी बैठी रही। जमी बैठी रही मतलब जमकर बैठी रही, वहां से वो हिली नहीं। यहां आई हूं पैसा लेने के लिए, पैसे लेकर जाऊंगी, ये उनके हृदय में भाव था। इस कारण से वह वहीं जमी बैठी रही। परंतु पत्थर में जोंक न लगी। सेठ जी ने क्रुद्ध होकर उत्तर दिया, जाती है या नौकर को बुलाऊं? अंधी लाठी टेक कर खड़ी हो गई और सेठ जी की ओर मुंह करके बोली, अच्छा भगवान तुम्हें बहुत दे, और अपनी झोपड़ी की ओर चल दी। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से अभी ये पाठ भिखारिन, इसमें हमने देखा कि किस तरह से एक भिखारिन याचना कर कर के एक पूंजी जमा करती है और उस पूंजी को धरोहर के रूप में सेठ जी के पास रखती है। लेकिन जब उसे आवश्यकता पड़ती है तब सेठ उस धरोहर के होने की बात को ही स्वीकार नहीं करता और उन्हें कोई रुपया नहीं देता। तब वह भिखारिन जो है, भगवान तुम्हें और बहुत दे, ऐसा कहते हुए अपनी झोपड़ी की ओर आ जाती है। इस बुढ़िया ने जो कहा, क्या वो प्रसन्न होकर कहा या दुख भरी बातें उन्होंने कही, दुख भरे भावों से उन्होंने ये बातें कही, इसके विषय में हम अगले कालांश में पढ़ेंगे। अभी हमने जितना अंश पढ़ा है, आइए इसके आधार पर मैं आपको कुछ गृह कार्य के प्रश्न देना चाहूँगा। आप नोट करें, आपको स्क्रीन में दिखाई भी दे रहा है। पहला प्रश्न लिखेंगे, दिव्यांग भिखारी प्रतिदिन मंदिर के दरवाजे पर जाकर क्यों खड़ी हो जाती थी? दूसरा प्रश्न लिखेंगे, झोपड़ी के समीप पहुंचते ही वह भिखारिन किसे अपने हृदय से लगा देती थी और क्यों? तीसरा प्रश्न लिखेंगे, दिव्यांग स्त्री सेठ जी के पास अपनी हांडी जमा करने को लेकर परेशान क्यों थी? प्यारे बच्चों, अभी ये जो प्रश्न हमने लिखा, इन प्रश्नों के उत्तर आप लिखेंगे और अपने विषय शिक्षक से इसका परीक्षण कराएंगे। और इस कहानी का शेष अंश हम अगले कालांश में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।